बॉलिवुड में अक्सर लोग फिल्मों की चलने का क्रेडिट अक्टर्स को देते हैं, हीरो ने कितना बढ़िया काम किया, हीरो इनने फिल्म में जान डाल दी वगेरा वगेरा तो फिल्म पिटने का क्या, उस टाइम कमिया दूसरों में क्यों रूडी जाती हैं, कभी ओडियन्स पे लजाम तो कभी डिरेक्टर पे पर असलियत में धोका देने वाला कोई और नहीं आपका फेवरिट आक्टर होता है आयुश्मान खुराना, आज इन्होंने लिटरली दिल के तुकड़े तुकड़े कर दिये हैं मेरे अनेक, फिल्म का टॉप एक इतना जबरदस था कि ट्रेलर देखकर लगा ये सिर्फ सिनवा नहीं, ये तो पूरा देश हिला सकती है लेकिन दूर से चमकने वाली हर चीज सोना नहीं होती मेरे दोस्त कहानी एक पहेली से जुड़ी हुई है जिसका नाम है जॉनसन कहने के लिए ये नौर्टीस में कोई सीक्रेट और्गनाईजेशन है जो अपने स्टेट्स को इंडिया से तोड़के एक अलग देश बनाना चाहती है लेकिन इंटरस्टिंग बात ये है कि ये जॉनसन आखिर है कौन वो किसी को नहीं पता जंडे पर बस किसी का चहरा बना हुआ है जो शायद कई सालों पहले दुनिया को अलविदा बोल चुका है अब इस पहेली को सुलजाने और देश के तुकड़े होने से बचाने की जिम्मिदारी लेके एक सीक्रेट एजेंट इस एरिया में एंट्री मारता है और नाम पहचान सब को छुपा के खुद इस जॉनसन को भगबान मानने का नाटक करने लगता है अब कहानी में ट्विस्ट ये है कि इस सीक्रेट ऑफिसर के दिमाग का रिमोट कंट्रोल दिल्ली में है किसी बड़े नेता की पॉकेट में लेकिन दिल इस एरिया में रहने वाली एक सुन्दर सी लड़की के काबू में है जिसकी जिंदगी इंडरेकली जॉनसन के साथ जुड़ी हुई है आब अपना हीरो क्या चुनेगा दिल्ली वाला दिमाग या जॉनसन वाला दिल और ये Johnson सच में है भी या फिर सिफ एक भूत है लोगों को डराने के लिए देखो बॉस कहानी सुनके टिकेट बुक मत कर लेना वो मेरा टैलेंट है आपको फिल्म समझाने का हकीकत में अनेक के अंदर आपको कोई कहानी नहीं मिलने वाली है Zero Story मतलब ये शायद पहली ऐसी फिल्म है जिसकी ना तो कोई शुरुवात है ना कोई इंटरवल और नाहीं कोई क्लाइमेक्स बस धाई घंटे स्क्रीन पर कुछ ना कुछ चलता रहता है फिल्म का जो टॉपिक था वो इतना स्ट्रॉंग था जो पूरी नॉर्टीस्ट कम्यूनिटी के रियल इशूस को नेशनल लेवल पे हाईलाइट कर सकता था लेकिन हुआ इसका ठीक उल्टा कोई भी सीन या फिर एक भी डायलोग ऐसा पावफुल नहीं है जो आपके दिल दिमाग पे इंपक्ट छोड़ जाए पूरी फिल्म याद रहना तो दूर की बात है एक मिनिट पहले भी क्या हुआ आप शायद वो भी भूल जाओगे सिर्फ फिल्म बनाने वाले लोगों के personal opinions को audience के सामने रखा गया है North East में क्या गलत होता है क्या सही है वो 3 घंटे बाद भी समझ नहीं आया किसी को Boss audience फिल्म देखती है entertainment के लिए एक कहानी जिसकी कोई ending होनी चाहिए ये अलग-अलग सीन को एक दूसरे से जोड़ कर स्क्रीन पर चला देना इससे Instagram का real बनता है Bollywood की फिल्म नहीं आयुशमान खुराना इनको Bollywood का घंबन समझा जाता है ये बंदा कभी फाल्तू फिल्म नहीं बना सकता ऐसी guarantee मैं भी दिया करती थी लेकिन आज दोनों हाथ जोड़कर आप लोग उसे माफी मांगती हूँ मेरा और Bollywood दोनों का घंबन तूटके बिखट चुका है अनेक के अंदर आयुशमान कहां है आपको ढुणने से भी नहीं मिलेंगे ऐसा लगता है बस कोई बिचारा एक लड़का कैमरा के सामने हीरो बनने की आक्टिंग कर रहा है मतलब इतनी जबरदस कास्टिंग थी इस फिल्म में कि टैलेंट भी शर्मा जाए लेकिन हर एक अक्टर पूरी तरह वेस्ट मारा गया है अक्टिंग कहानी ही नहीं है तो उसके कैरेक्टर्स वैसे भी इंपोर्टिंट नहीं लगते जादा चौकिये गमत अगर बॉलिवुड की बाखी फिल्मों की तरह अनेक का कलेक्शन भी नीचे से टॉप मार दे क्योंकि फियेटर तक लोगों को खीच के लाने वाली एक बी क्वालिटी नहीं है इस फिल्म में आज तक में सोचती थी कि आयूश्मान की फिल्म में स्टार काटने कहाँ पर है उसमें बहुत महनत लगेगी लेकिन आज पहली बार इनकी फिल्म को स्टार्ट देना कहां पर है वो मुझे समझ ही नहीं आ रहा तियार मेरी तरफ से अनेक को मिलेगा पांच में से एक स्टार्ट वो भी नौर्टीस्ट के इश्यू पर फिल्म बनानी है सिर्फ ऐसा सोचने के लिए नेगेटिव में पहला स्टार्ट कटे का कहानी जो इस फिल्म में है नहीं दूसरा आक्टिंग जो किसी को करने का मौका नहीं मिला तीसरा डिरेक्शन अनुभव सिना सर इस फिल्म को किस डिरेक्शन में ले गए है शायद उनको खुद भी नहीं पता और चौथा आयुश्मान के लिए जब लोग आप पे भरोसा करते हैं तो उसका फायदा नहीं उठाना चाहिए सिर्फ करदर करनी चाहिए घर में बत्ती गुल है या फिर गर्फ्रेंड को प्रपोज मारने का आपका आइडिया फुल है तो चले जाओ थेटर खाली मिलेंगे बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हूँ या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टेग्राम पर भी मिल जाओंगी वन्हा थोड़ा सा इंदुजार करीब मिलूगी आपसे अगले वीडियो में टेक केर बाई बाई